इस वीडियो में हम सब्ट्रैक्ट करना सीखेंगे, जैसे हमने लास्ट वीडियो में ऐड करना सीखा है। हमने Revit की जो फैमिली बनाते हैं उसमें जो पैरामीटर्स होते हैं उसमें हमने फार्मूला ऐड किया था और फार्मूले में हमने ऐड करना सीखा था, यानी कि किसी भी पैरामीटर को हम आपस में कैसे ऐड कर सकते हैं या किसी पैरामीटर में किसी भी रकम को, किसी भी नंबर को, किसी भी वैल्यू को हम कैसे ऐड कर सकते हैं। तो आज हम उसी तरीके से सब्ट्रैक्ट करना भी सीखेंगे। तो मैं यहाँ पर एक न्यू जेनरिक मॉडल ओपन करा लेता हूँ। मैंने यहाँ पर क्लिक किया, न्यू जेनरिक मॉडल, यहाँ पर मैंने इसको ओपन करा लिया। अगर आपके पास लाइब्रेरी नहीं है, मैं हर वीडियो में कहता हूँ, अगर आपके पास कोई लाइब्रेरी वगैरह नहीं है तो आप ग्रुप Join करें, वहाँ पर पोस्ट करें, या फिर आप Gulshad Academy पर जाएं, वेबसाइट पर, Gulshad Academy की वेबसाइट पर जाएं और वहाँ पर आप डाउनलोड कर सकते हैं सॉफ्टवेयर वगैरह और लाइब्रेरीज़ वगैरह। और कुछ मॉडल्स हैं, लाइब्रेरी भी हैं, मॉडल्स भी हैं Revit के, डाउनलोड कर सकते हैं और अपने मॉडल भी आप वहाँ पर डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक ऐसे ही कुछ रेफरेंस प्लान बना लेता हूँ प्रैक्टिकल के लिए। मैंने यहाँ पर ऐसे ही कोई रेफरेंस प्लान बना लिया और मैंने इसका यहाँ पर डायमेंशन ले ली और इसको मैंने करा दिया इक्वल, और ये डायमेंशन ले ली और इसको भी मैंने इक्वल करा दिया यहाँ पर, और मैं इसको ऐसे ही कुछ पैरामीटर दे दूँगा। मैंने इसको सिलेक्ट किया और यहाँ पर क्लिक किया क्रिएट पैरामीटर, और यहाँ पर मैंने इसको नाम दे दिया विड्थ, मान लो कुछ भी, और इसको मैंने नाम दे दिया हाइट, और ओके बटन पर क्लिक करा देंगे। अगर आप मेरी वीडियोस मोबाइल में देखते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप लैपटॉप में या डेस्कटॉप में देखें, क्योंकि थोड़ी बड़ी स्क्रीन पर देखें। मोबाइल में आपको साफ़ नहीं दिखेगा क्योंकि रिजोल्यूशन जो है वो ज़्यादा है और छोटे-छोटे दिखता है सब कुछ, आइकन्स वगैरह। तो आप बड़ी स्क्रीन पर देखें, या तो आप डेस्कटॉप पर देखें या लैपटॉप पर देखें। मोबाइल में आपको इसमें बहुत कम नज़र आएगा, छोटा-छोटा दिखेगा सब कुछ। तो आप अगर देख रहे हैं वीडियोज़ तो आप उसको लैपटॉप या मोबाइल में देखें। तो मैंने यहाँ पर ये कोई डायमेंशन लगाई दो और मैंने इनको पैरामीटर दे दिए। अब मैं यहाँ पर चेक करता हूँ क्लिक करके फैमिली टाइप्स पर, और मैं इसके पैरामीटर को चेक करता हूँ। मैंने यहाँ पर दिया मान लो 1000 और ये भी मैंने दिया 1500 और अप्लाई करा दिया। तो जो मेरे पैरामीटर हैं वो बिल्कुल ठीक वर्क कर रहे हैं। अब मैं यहाँ पर कुछ देना चाहता हूँ फॉर्मूला, यानी कि कुछ फॉर्मूला देना चाहता हूँ यहाँ पर, इसको सब्ट्रैक्ट करूँगा मैं। मैंने यहाँ पर क्लिक किया फैमिली टाइप्स पर और यहाँ पर हम डायरेक्ट इसमें कुछ भी फॉर्मूला दे सकते हैं। मैं कोई न्यू पैरामीटर बना लेता हूँ। यहाँ पर मैंने न्यू पैरामीटर पर क्लिक किया और मैंने यहाँ पर पैरामीटर बना लिया ए, और इसको मैं रखता हूँ अदर्स में, ये आ गया और फिर से मैंने क्लिक किया और यहाँ पर दिया मैंने बी और इसको भी मैंने रखा अदर में। तो ये मैंने कुछ पैरामीटर बना लिए। तो मैंने यहाँ पर कुछ भी वैल्यू डाल दी, मान लो ए में कुछ मैंने 500 वैल्यू डाल दी, तो हम यहाँ पर इसमें कुछ भी रख सकते हैं। मान लो मैंने इसको नाम दिया यहाँ पर ए, यानी कि यहाँ पर दिया और माइनस वन हंड्रेड। तो यहाँ पर क्या होगा, जो हमारी ए में वैल्यू है, जो भी वैल्यू होगी वो माइनस हंड्रेड करके यहाँ इसके इक्वल लाएगा। तो यहाँ पर यहाँ पर देखेंगे आप, हमारी ए में वैल्यू थी 500, तो हमने यहाँ पर दिया ए माइनस वन हंड्रेड, तो यहाँ पर क्या किया इसने, इसको इक्वल करा दिया 400 के। या फिर हम इसको डायरेक्ट भी रख सकते हैं कुछ। मान लो मैंने यहाँ पर विड्थ को दिया, मैं चाहता हूँ मेरी जो विड्थ है वो ऑलवेज हाइट में से कुछ माइनस रहे, या मेरी माइनस में से कुछ, यानी कि विड्थ में से हाइट माइनस रहे, तो हम सेम वही रखेंगे। ये चीज़ मैंने कल वीडियो में भी बताई थी, लास्ट वीडियो में। तो आप इसको बिल्कुल सेम लिखना है, कैपिटल हो या स्मॉल हो, जो भी है बिल्कुल स्पेलिंग बिल्कुल सही लिखनी है। और ये मतलब केस सेंसिटिव है, आपको स्मॉल और कैपिटल पर ज़रूर ध्यान देना है। मैंने यहाँ पर लिखा है हाइट, ये इक्वल हाइट हो गया अभी तो हाइट के इक्वल। तो हम यहाँ पर इसमें कुछ माइनस लगाकर यहाँ पर लिख सकते हैं, मान लो माइनस हंड्रेड। तो इसमें क्या होगा, ये जब भी हम हाइट यहाँ पर कुछ भी वैल्यू एंटर करेंगे, मान लो मैंने यहाँ पर 500 लिखा, तो ऑटोमेटिक यहाँ पर 400 हो जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पर फॉर्मूला दिया है हाइट माइनस हंड्रेड एम एम। जो भी आपकी यूनिट है, हंड्रेड एम एम हो या आ, मतलब कुछ भी यूनिट हो सकती है, मिलीमीटर में हो, फीट में हो, मीटर में हो, किलोमीटर में हो, कोई भी यूनिट है आपकी, वो उसके अकॉर्डिंग इसमें यहाँ पर काम करेगा। ठीक है, और इसको हम अगर अप्लाई करेंगे तो हम यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारे पैरामीटर बने हुए हैं यहाँ पर, तो उसकी विड्थ जो है ऑटोमेटिक यहाँ पर विड्थ जो है 400 हो गई और हाइट इसकी 500 हो गई। यानी कि जो भी आप इसमें यहाँ पर हाइट में एंटर करेंगे, मान लो मैंने यहाँ पर 1000 लिखा और अप्लाई करा दिया, तो ये क्या करेगा, इसको बिल्कुल इसमें से माइनस करके यहाँ पर रख देगा ऑटोमेटिक। हम यहाँ पर कोई फॉर्मूला और भी दे सकते हैं। मान लो मैंने ए इज इक्वल ए में दिया मैंने यहाँ पर 500 और बी में मैंने यहाँ पर दिया मान लो 1000, ठीक है, और मैंने यहाँ पर हाइट का फॉर्मूला दे दिया, मैंने इसको हटा दिया यहाँ से, मैं हाइट चाहता हूँ ए माइनस बी, तो मैंने यहाँ पर फॉर्मूला दिया जो ए की वैल्यू माइनस बी होके वो इज इक्वल हो जाए हाइट के, तो यहाँ पर क्या होगा ऑटोमेटिक 500। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ए में से अगर हमने बी माइनस करा तो यहाँ पर माइनस में 500 आएगा, क्योंकि हम उल्टा कर रहे हैं इसको। अगर मैं यहाँ पर करूँ 1000 और फिर उसके बाद यहाँ पर 500, तो ये अब प्लस में आएगा, ये प्लस माइनस दोनों में काम करता है। तो आप यहाँ पर इसका ज़रूर ध्यान रखें जिससे कि कोई एरर ना आए। तो अगर हम यहाँ पर इसको अप्लाई करेंगे तो ये उसी अकॉर्डिंग उसी के अकॉर्डिंग चलेगा। हमारी हाइट यहाँ पर 500 तो यहाँ पर भी 500 और यहाँ पर विड्थ 900 तो यहाँ पर भी 900। अब हम यहाँ पर और भी फॉर्मूला दे सकते हैं। मान लो मैंने यहाँ पर दिया height H E I G H T height minus one hundred, तो अब क्या होगा, हमारी ये वाली वैल्यू हाइट और विड्थ जो है वो जो वैल्यू हाइट में है वो यहाँ पर आएगी, उसमें से 100 माइनस करेगा, उसको यहाँ पर रखेगा और वो हमें यहाँ पर प्रोजेक्ट में हमें दिखाई देगी। तो ये इस तरीके से हमने यहाँ पर विड्थ और हाइट का फॉर्मूला बनाया, तो इस तरीके से हमें ये नज़र आएगा। अगर मैं यहाँ पर कुछ चीज़ बनाता हूँ, मान लो मैंने यहाँ पर क्रिएट किया और यहाँ पर क्लिक किया मैंने एक्सट्रूशन, और यहाँ पर मैंने एक ऐसे रेक्टेंगल बना लिया और इसको लॉक करा दिया और फिनिश करा दिया मैंने इसको। अगर मैं इसको थ्री डी व्यू में देखूँ तो ये इस तरीके का नज़र आएगा और शेडेड करके इस तरीके से दिखेगा। अब मैं इसके पैरामीटर को कुछ चेंज करता हूँ। यहाँ पर मैंने यहाँ पर किया, मान लो ए, ए को किया मैंने 900 अप्लाई, तो ये इस तरीके से फ़र्क पड़ेगा, यानी कि फॉर्मूला वो सारे काम कर रहे हैं। यहाँ पर किया मैंने 400 अप्लाई, तो ये उसी के हिसाब से यहाँ पर काम करेगा। ए माइनस बी वो यहाँ पर रखेगा और फिर इसके बाद के हाइट यानी कि माइनस वन हंड्रेड उसको यहाँ पर रखेगा। तो इस तरीके से हम सब्ट्रैक्ट के फॉर्मूले को यूज़ कर सकते हैं। और ये फॉर्मूला आप ऐसे ही सिंपल ऐसे ऐसे ही नहीं कहने लगे आप यहाँ पर बस वैसे ही बनाने के कुछ भी दो लाइन बनाकर रेफरेंस लाइन उसके बीच में फॉर्मूला लगा दें। ये आप फॉर्मूला कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं जहाँ पर भी पॉसिबल हो सकता है, यानी कि ये हर जगह पॉसिबल नहीं होता, लेकिन काफ़ी चीज़ें हैं जो आप बना रहे हैं, पैरामीटर जहाँ पर आप बना रहे हैं, जो भी पैरामीटर आप बना रहे हैं, और अगर आप वहाँ पर कुछ फॉर्मूला देना चाहते हैं तो आप वहाँ पर उसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर अगर कोई एक्सट्रूशन बनाएं, ब्लेंड बनाएं, रिवॉल्व बनाएं, स्वीप बनाएं, स्वीप्ट ब्लेंड बनाएं, आप कुछ भी बनाएं वहाँ पर आप उसको बना सकते हैं, वहाँ पर आप उसको फॉर्मूला दे सकते हैं, कुछ भी आप वहाँ पर प्लस माइनस का फॉर्मूला लगाकर यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट में लिख सकते हैं, या फिर आप Facebook ग्रुप Join कर लें, वहाँ पर आप अपने क्वेश्चन आंसर पोस्ट कर सकते हैं। और अगर लाइक के लायक है तो लाइक भी कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल का बटन भी दबाएं, जिससे कि आपको नई वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिले और आप नई वीडियोज़ से जुड़े रहें, यानी कि जो भी मैं नई वीडियो डालूँगा आप उसको देखते रहें। तो आप इसको बनाकर देखें और जो भी आप बनाते हैं उसको Facebook ग्रुप पर ज़रूर पोस्ट करें, उसका स्क्रीन का फ़ोटो लेके, स्क्रीनशॉट लेके उसको ज़रूर पोस्ट करें। और साफ़ सफाई का ध्यान रखें, गरीबों की मदद करें। Thank you.